नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे DELED exam 2022 लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है 19 जून 2022 की बड़ी अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे आज की ब्रेकिंग न्यूज। pnp लेटेस्ट अपडेट को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। DELED 2019-2021 batch की लेटेस्ट अपडेट को देखेंगे। प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ semester result के हर एक अपडेट को इस वीडियो में कवर करेंगे। उसके बाद आज की कुछ और बड़ी खबर, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षण की विसंगति में संशोधन के उपरांत चयनित 6,800 आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को नियुक्ति के संबंध में जो बच्चे लेटर लिखे हैं उस अपडेट को हम आपके सामने रखने वाले हैं। उसके बाद एक और बड़ी अपडेट, यूपी बोर्ड का जो हमारा रिजल्ट घोषित हुआ, बेटियां फिर आगे हुई। हाई स्कूल में इक्यानवे दशमलव छः नौ व इंटर में नब्बे फीसदी छात्राएं पास हुई। पूरी अपडेट इस वीडियो में देखेंगे। उसके बाद बात करेंगे अग्निवीरों को 10% का आरक्षण मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, पूरी अपडेट इस वीडियो में देखने वाले हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं भैया क्या हालत इस समय देश में चल रही है। उसके बाद बात करेंगे मुक्त विश्वविद्यालय ने रोकी बीएड विशिष्ट शिक्षा की प्रवेश प्रक्रिया। जी हाँ दोस्तों, एक बड़ी अपडेट आई, आरसीआई के संशोधित मानक जारी करने के बाद लिया गया निर्णय। पूरी अपडेट हम इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, जिसमें आप बड़ी-बड़ी खबर देख पाएंगे कि इस समय देश में क्या चल रहा है, क्या माहौल है। हर एक अपडेट इस वीडियो में कवर करेंगे। फेल छात्रों के लिए जो भी बड़ी खबर है उस अपडेट को देखेंगे। DElEd scholarship, UP TET, CTET, super TET के हर एक अपडेट को देखेंगे। अब देखिए, आपके मन में एक सवाल होगा कि हमारा पहले रिजल्ट कब तक आएगा, समय काफ़ी लग रहा है। देखिए, रिजल्ट की एक लंबी प्रक्रिया होती है। पहले आपका रिजल्ट आएगा, उसके बाद दोस्तों सेकंड स्टेप होता है स्कूटनी के लिए आवेदन लिए जाते हैं एक महीने तक। उसके बाद स्कूटनी का रिजल्ट आएगा, तब जाकर फोर्थ semester का पेपर हो पाएगा, या जो बच्चे इंतजार कर रहे हैं सेकंड semester पेपर का, तब जाकर आपका सेकंड का पेपर होगा, ठीक है। ऐसा नहीं होगा कि रिजल्ट आते ही आपका मतलब 3rd semester का रिजल्ट आएगा, उसके बाद फोर्थ semester का पेपर शुरू हो जाएगा, ऐसा नहीं है। एक महीने तक कम से कम स्कूटनी के लिए आवेदन लिए जाते हैं, इससे पहले भी आपने ये देखा होगा, ठीक है। तो समय लगेगा, लेकिन परीक्षा की तैयारी आप लोग बेहतर तरीके से करिए, क्योंकि नई भर्ती का नोटिफिकेशन जल्द ही देखने को मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, ये आरक्षण घोटाला जो हुआ था, ये हमारा ओबीसी कैटेगरी में और sc कैटेगरी छात्रों के साथ बड़ा धोखा था, ठीक है। इन्हीं दोनों कैटेगरी के छात्रों के साथ नाइंसाफी थी, और उसी के बाद 6800 आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों की नियुक्ति के संबंध में, ठीक है, एक लिस्ट भी जारी की गई, चयनित लिस्ट भी आई थी, लेकिन नियुक्ति पत्र अभी तक बच्चों को नहीं मिला। सोचिए, तकरीबन हर महीने बच्चों का बयालीस हज़ार रुपये वेतन रुक रहा है, ठीक है। सोचिए, एक महीने में बयालीस हज़ार का नुकसान हो रहा है इन 6800 बच्चों का। सोचिए, यहाँ पर 100 रुपये आपके नुकसान हो जाए कितना परेशान होते हैं, 10 रुपये गिर गए, और इन बच्चों का हर महीने बयालीस हज़ार रुपये का नुकसान हो रहा है। तो लगभग 3 महीने में 1 लाख से ज़्यादा का इनका सैलरी ख़राब हो रहा है, ठीक है। तो भैया एक एक करके आज की सभी अपडेट को हम कवर करेंगे, लेकिन अग्निवीरों वाली पहले अपडेट आपके सामने रख दें। रक्षा मंत्रालय की नौकरियों, ठीक है, सीएपीएफ और असम राइफल्स में होगा कोटा, आयु सीमा में पाँच साल की छूट मिलेगी। कई मंत्रालयों, विभागों व राज्य सरकारों ने भी किया सहूलतियों का ऐलान। तो कौन कौन सी सहूलियत मिलेगी? देखिए, अग्निपथ भर्ती योजना के खिलाफ देश भर में चौथे दिन हिंसक प्रदर्शन के बीच केंद्र सरकार ने रक्षा मंत्रालय की 16 पीएसयू समेत अन्य नौकरियों, केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल, ठीक है, और असम राइफल्स में अग्निवीरों को 10 फीसदी आरक्षण का शनिवार को ऐलान कर दिया। तो ये मामला चल रहा है। फिलहाल देखिए, चार साल वाली जो मैटर था इसको वैसे ख़त्म कर देना चाहिए, जैसे पहले हो रही थी भर्ती प्रक्रिया वैसे ही हो तो बेहतर है, लेकिन नियम बदलने से बच्चे परेशान हैं। ठीक है, एक दोस्त तो देखिए, जैसे अभी आपको पता होगा यूपी में कुछ दिन पहले ये आया था कि पहले आपको कुछ दिन संविदा पर काम करना पड़ेगा, उसके बाद परमानेंट किया जाएगा। वही दोस्तों मामला यहाँ पर भी चल रहा है। ठीक है, यहाँ पच्चीस परसेंट वाला मामला था, वन बाई फोर वाला, तो बच्चे बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं। ठीक है, उसके बाद आप देख सकते हैं ये अपडेट निकल कर आई, तो बीएड में भी अपडेट आ रही है। और एक बात और आपको बता दें कि बीएड को प्राथमिक शिक्षक भर्ती में आगे मौका मिलेगा या नहीं, अभी दोस्तों यहाँ पर कन्फ्यूजन की स्थिति बरकरार है। ठीक है, तो फिलहाल जब तक मामला कोर्ट में है तब तक कुछ कहा नहीं जा सकता, और जैसे दोस्तों कोर्ट का फैसला आ जाएगा तब आपको कुछ और बड़ी अपडेट्स देखने को मिल सकती हैं। ठीक है, जो भी खबर आएगी खबर हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। DELED बैक पेपर छात्र रिजल्ट के इंतजार में सभी बच्चे रिजल्ट के इंतजार कर रहे हैं। और आपको बता दें जिन बच्चों का सेकेंड सेमेस्टर में, ठीक है, दो बार बैक लग चुका था, इस बार बच्चों ने तीसरी बार पेपर दिया है, तो उनके लिए ज़्यादा बड़ी खबर होगी रिजल्ट, क्योंकि अगर फिर से बैक लगती है तो उसके बाद एक ही ऑप्शन आपके पास बचेगा प्रत्यावेदन का ऑप्शन बचेगा। टेंशन मत लीजिएगा कि ऑप्शन सारे ख़त्म है, विकल्प ख़त्म नहीं है, एक विकल्प तब भी आपके पास बचेगा। तो हर एक अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप देख सकते हैं कि कितना बवाल देश भर में चल रहा है। इस अपडेट को ज़रा देखेंगे तो समझेंगे कि माननीय राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने अपने 29 अप्रैल 2021 के आदेश में बेसिक शिक्षा परिषद को इन विसंगतियों को सुधारते हुए आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को नियुक्त देने का आदेश दिया। ये कब दिया था सोचिए, 29 अप्रैल 2021, और आज एक साल हो गया, लेकिन अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई। तो भैया आपको सब्र करना पड़ेगा। अगर आप DELED कर रहे हैं या बीएड भी कर रहे हैं तो आपके अंदर एक सब्र नाम का कीड़ा होना चाहिए। सब्र काफ़ी लंबा हो सकता है, ठीक है, लेकिन एक बार अगर आपको नौकरी मिल गई तो उसके मज़े ही मज़े हैं फिर। तो हर एक तैयारी आप लोग अच्छे से करिए। टेट की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो बेहतर तरीके से करिएगा, ctet की तैयारी कर रहे हो तो बेहतर तरीके से करिएगा, नहीं तो फिर बेकार हो जाएगा रिजल्ट। देखिए होता क्या है ना कि अगर वैकेंसी आ गई और आपका टेट क्लियर नहीं है तो फिर आपको मौका नहीं मिल पाएगा। सोचिए गाइस, जब आपको मौका नहीं मिलेगा तो फिर काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होंगी। तो हर एक अपडेट को हम आप तक पहुंचाते रहेंगे।
तो DELED दोस्तों 2019-2021 बैच के हर एक अपडेट को भी हम आप तक पहुंचाएंगे। स्कॉलरशिप का जो भी स्टेटस होगा उसके लिए कमेंट बॉक्स में लिंक दिया गया है, स्कॉलरशिप का स्टेटस आप देख सकते हैं वहां से। और उसके बाद DELED रिजल्ट का लिंक भी कमेंट बॉक्स में दिया गया है, वहां से चेक कर सकते हैं। ठीक है, फेल छात्रों के लिए दोस्तों जो भी बड़ी खबरें निकल कर आएंगी हर एक अपडेट को हम आप तक पहुंचाएंगे। कोई भी खबर देखिए आपसे छूटने वाली नहीं कि आपसे छूट जाएगी कि फेल छात्रों की क्या खबर थी। तो pnp से आने वाली हर एक अपडेट को भी हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। ठीक है, तो परीक्षा की तैयारी आप बेहतर तरीके से करिएगा और जो भी अपडेट आएगी अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। तो भैया यूपी बोर्ड में लड़कियों का बोलबाला रहा। आप देख सकते हैं कि हाई स्कूल में किसान का बेटा प्रिंस और इंटरमीडिएट में दिव्यांशी टॉपर। तो हाई स्कूल में दोस्तों शीर्ष 10 में से 19 छात्राएं, इंटरमीडिएट में 10 में से 15 छात्राएं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं दोस्तों टॉपर की लिस्ट आपके ये सामने रही। तो गाइस आप लोग भी बढ़िया तैयारी करिए परीक्षा की, ताकि आपका रिजल्ट भी बेहतर आए और एक अच्छा खासा आप भी स्कोर कर सकें। ठीक है, तो बढ़िया तैयारी होनी चाहिए आपकी। और आप देख सकते हैं कि कोरोना के बाद पहली बार मेरिट लिस्ट। जी हाँ दोस्तों, पिछले साल 2021 में कोविड के कारण यूपी बोर्ड हाई स्कूल की परीक्षा नहीं हुई थी और सभी परीक्षार्थियों को बिना परीक्षा प्रमोट कर दिया गया था। 2020 के मुकाबले परीक्षार्थियों के उत्तीर्ण प्रतिशत 4.87। तो गाइस ये सब देख सकते हैं कि वृद्धि हुई है, कोई नुकसान नहीं हुआ, बच्चे तैयारी बेहतर तरीके से किए। लग रहा था कि कोरोना के बाद रिजल्ट ज़्यादा ख़राब हो सकता है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, बच्चों ने अच्छी खासी तैयारी की है। तो तैयारी आप लोग भी बेहतर तरीके से करिए, जो भी अपडेट आएगी अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। DELED 2022 नए बैच के लिए एडमिशन की प्रक्रिया लगातार जारी है। कमेंट बॉक्स में लिंक दिया गया है, अगर आपके घर में कोई भाई बहन रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो उनको आप करा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद यूपी बोर्ड रिजल्ट का भी लिंक हमने कमेंट बॉक्स में दे दिया है, अगर किसी का रिजल्ट डाउनलोड करना है तो आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल ये अग्निवीर वाला मामला काफ़ी गर्मा गर्मी में है, हर एक अपडेट को हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। ठीक है, परीक्षा की तैयारी बेहतर तरीके से करिए, बाकी जो भी अपडेट आएगी वो अपडेट आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल आपको बता दें सुपर tet को लेकर अभी भी कोई LETEST NEWS नहीं है, नई खबर नहीं है कि वैकेंसी आने वाली है, तो आराम से तैयारी करिए। ठीक है, जल्दबाजी आपको नहीं करना है, पूरा मतलब सिलेबस के अकॉर्डिंग आप लोग पढ़ाई करेंगे तभी आप एक अच्छा खासा स्कोर कर सकते हैं। शॉर्टकट या नकल के भरोसे आपको बिल्कुल नहीं रहना है कि भैया पेपर आउट हो जाता है, ये हो जाता है। ठीक है, तो इसको ज़रा ध्यान रखिएगा। बाकी ctet का पेपर अगले महीने हो सकता है, अभी तक नोटिफिकेशन नहीं आया लेकिन आएगा ज़रूर, तो उसकी टेंशन मत लीजिए। UPTET का भैया पेपर साल में एक ही बार होता है, तो उसके लिए इंतजार करना पड़ेगा। मिलते हैं एक और वीडियो में और भी अधिक अपडेट के साथ, तब तक के लिए stay connected, have a nice day.